Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट जलेबी, जिसे ना तो घंटों भिगोने की ज़रूरत है, ना ही ईस्ट डालने की ज़रूरत है, और फटाफट बनने वाला है ये जलेबी। और खाने में बिल्कुल हलवाइयों की तरह बनी हुई जलेबी होती है ना, उतनी स्वादिष्ट या उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट, कुरकुरी और रसीली, यानी एकदम रस से भरी हुई। तो चलिए बनाते हैं मिनटों में इंस्टेंट जलेबी को। जलेबी बनाने के पहले चलिए हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी के लिए मैंने एक पतीला लिया है, ऐसा पतीला जो चौड़ा मुंह का हो, जिसमें जलेबी आराम से भिगोया जा सके। और इसमें मैंने दो कप मैंने शक्कर डाला है और इसी कप से मैंने माप करके दो कप शक्कर डाला है और एक कप पानी। रेशियो याद रखिएगा टू is to one होना चाहिए, दो कप चीनी एक कप पानी। और ये अब अच्छी तरह से घुल जाए इसके लिए हम पलटे से थोड़ा चला लेंगे। लगातार चलाते रहिएगा जब तक कि शक्कर अच्छी तरह से घुल ना जाए। फ्लेम को हाई रखिएगा। और ये देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं, शक्कर हमारा अच्छी तरह से घुल गया है। तो अब हम इसमें थोड़े से केसर के स्ट्रेन डाल रहे हैं। तो ये मैंने थोड़े से स्ट्रेन डाल दिए हैं केसर के। इससे बहुत अच्छा कलर भी आ जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। इसे भी हम अच्छी तरह से चला के मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल रहे हैं, ज्यादा नहीं, आधा नींबू का रस काफी होगा। नींबू का रस डालने से क्या होता है, बाद में जो क्रिस्टल बन जाता है ना शक्कर, वो नहीं होता है। अब ये हमारा सीरा बन करके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए मैं चेक कर रही हूँ कि एक तार की चाशनी तो नहीं बन गई है, तो अभी नहीं बनी है, बस हमें सिरप ही बनाना था जो कि अब बन चुका है। अब मैं इसको बंद कर दूंगी गैस को और एक साइड में रख दूंगी। अब हम एक कप मैदा लेंगे बाउल में और उसे अच्छी तरह से हम चाल करके लेंगे। और हाँ, उसी कप से आप मेजर कीजिएगा जिससे शक्कर और पानी मेजर किया था। अब इसको अच्छी तरह से हमने छान लिया है। अब इस मैदा में मैं थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालूंगी, उसको भी मैं इसी तरह से छान करके लूंगी। और बेकिंग पाउडर आप ध्यान रखिएगा एक्सपायरी डेट का ना हो। और अब हम इसमें थोड़ा सा कर्ड डालेंगे। तो कर्ड हमने एक चौथाई कप ही लिया है, मतलब एक कप मैदा था तो एक चौथाई कप मैंने कर्ड लिया है। दही थोड़ा खट्टा रहे तो ज्यादा बेटर होगा कि टेस्ट बहुत अच्छा आता है इससे। और सबको आप मिक्स कर लीजिए। मैं विस्कर से फेंट रही हूँ तो इसको अच्छी तरह से फेंट लीजिएगा और फिर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिएगा। एक साथ ज्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके लगातार इसको चलाते रहिएगा, जिससे आपको पता चलेगी कैसा बन रहा है। थोड़ा थोड़ा पानी डालने से गुठलियां नहीं पड़ती है। ये देखिए एक स्मूथ घोल मेरा बन करके रेडी हो गया है।
अब इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर डालूंगी। फूड कलर जलेबी में बहुत अच्छा लगता है, जलेबी का कलर बहुत अच्छा दिखने लगता है। वैसे आप बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं, बस कलर में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाएगा। और येलो कलर ही डालिएगा या फिर जलेबी वाला फूड कलर होता है वो आप डाल सकते हैं। इसे भी अच्छी तरह से विस्कर के हेल्प से आप घोल में पूरा मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल भी स्मूथ बन जाए जिससे। अगर आपको हमारा चैनल हमारी recipe पसंद आता है तो लाइक शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं या वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। अब ये मेरा बेटर या घोल कह लीजिए जिसे बन करके बिल्कुल रेडी है। मैं आपको पास से इसका फ्लो दिखा रही हूँ। रिबन्स बन रहे हैं ना, बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। अब चलिए हम लोग इसको फिलिंग करके देखते हैं। तो फिलिंग के लिए मैंने अमूल का दूध का जो पैकेट होता है ना, वो मैंने लिया है। आप कोई भी प्लास्टिक ले सकते हैं जिसमें आराम से कुप्पी बनती हो, मेहंदी की कुप्पी जैसे बनती है ना वैसे ही। और इसको इस तरह से मैंने गिलास में लगा दिया है। एक साइड का ही सिर्फ ऊपर का ही मैंने ओपन रखा है, बाकी सब बंद है। इसमें मैं जो घोल है उसको थोड़ा-थोड़ा करके मैं डालूंगी, जिससे कि ये अच्छी तरह से एक बढ़िया कुप्पी मेरा बन करके रेडी हो जाए। ये देखिए, ये घोल मैंने डाल दिया है। घोल उतना ही डालिएगा, आधा ही डालिएगा, मतलब आधी कुप्पी ही भर के रखिएगा, नहीं तो बहुत ऊपर तक भर लेंगे तो दिक्कत होगी आपको। और इसको अब रबड़ लगा दीजिए, या तो रबड़ लगा दीजिए या फिर कपड़े से बांध दीजिए या धागा बांध लीजिए, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वो आप कर सकते हैं। और अब इसको मैं, इसको मैं कट करूंगी, एक छोटा सा छेद करूंगी जिससे जलेबी का डिजाइन बनाने में मुझे सुविधा रहे। तो आप ज़रा देख लीजिएगा ध्यान से, बहुत ज़्यादा मत कट कीजिएगा, आराम से थोड़ा ही कट कीजिएगा। और एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर आपको ज़्यादा छोटा लगे तो फिर वापस से थोड़ा और बड़ा कर लीजिएगा, पर पहली बार में ही बड़ा मत कीजिएगा। और अब ये छेद हो गया है। अब हमने ऑयल को अच्छा गर्म कर लिया है। वैसे तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, या वनस्पति घी ले सकते हैं, या फिर देसी घी भी ले सकते हैं। तेल जब अच्छा गर्म हो जाए ना, मतलब थोड़ा ज़्यादा गर्म, तब आँच को स्लो कीजिए और अब डिज़ाइन आप डालते जाइए। एक ऐसे करके आप गोल गोल में डालते रहिए। आँच का स्लो होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आँच से आपके हाथ जल सकते हैं, आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, इसलिए आँच को स्लो रखिएगा। और जैसे ही आपके डिज़ाइन डालना ख़त्म हो जाए ना, वैसे ही आप आँच को मीडियम कर लीजिएगा। और एक साइड का मेरा अच्छा हो गया, मैंने सबको पलट दिया है और चिमटे से ही पलटिएगा आप। अब देखिए ये दोनों साइड का अच्छा मेरा दिख रहा है, बढ़िया बन करके हो गया है। तो एक एक करके मैं सारा निकाल ले रही हूँ। और इस तरह के छनौटे में आप रखिएगा एक से दो मिनट तक, ताकि सारे जो ऑयल हैं गिर जाएं। अभी मैं आपको इसके क्रिस्पी होने का दिखाती हूँ कि कितने क्रिस्पी बने हुए हैं।
अब सारे को आप चाशनी में डाल दीजिए, जो मैंने चाशनी बना के रखा है ना उसी चाशनी में। और 15 से 20 सेकेंड तक इसको नीचे आ, मतलब दबा करके रखिएगा, जिससे कि अच्छी तरह से चाशनी लग जाए। अब अच्छी तरह से चाशनी लग गया तो वन बाई वन करके मैं निकाल लूँगी। ऐसे ही सारे बैचेस को हमें तलना है और चाशनी में डालना है, फिर हम सर्व करते हैं। ये देखिए बन करके बिल्कुल रेडी है हमारी क्रिस्पी क्रंची रसीली जलेबियाँ। इसे आप किसी भी तीज त्योहार पर या जब मन करे तब बस फटाफट बनाइए और खुद भी खाइए और सबको खिलाइए। ये मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, देखिए देखकर ही पता चल रहा है कि जलेबी बहुत ही रस से भरी हुई है, एकदम जूसी जूसी सी लग रही है। वैसे तो जलेबी शब्द सुनकर ही मुंह में पानी आ जाता है और फिर ऐसा लुक ऐसा टेक्सचर हो तो फिर क्या बात है। गुजरात में जलेबी फाफड़े के साथ खाया जाता है। आप कैसे खाना पसंद करते हैं? कमेंट सेक्शन में जा करके आप बता सकते हैं कि आप कैसे खाना पसंद करते हैं। और इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। वीडियो देखने के लिए आप सबों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.